अगर मैं आपसे कहूं कि आपने अगर 10 साल पहले हजार रुपए इन्वेस्ट किए होते और वही हजार रुपए आज यानी कि 10 साल बाद 2020 में करीब 40 से 50 करोड़ रुपए बन जाते, तो क्या आप यकीन मानोगे? शायद नहीं। पर दोस्तों ये सच है और ऐसा हुआ भी है। मैं बात कर रहा हूं दोस्तों Bitcoin की। 2010 में एक Bitcoin की कीमत थी 0.08 डॉलर, यानी कि करीब 5 से 6 रुपए। लेकिन अगर आप आज देखोगे तो आज एक Bitcoin की कीमत करीब 20 लाख रुपए है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं। What is bitcoin? चलिए मैं आपको सिंपल में समझाता हूं। Bitcoin एक डिजिटल या फिर कह लो एक वर्चुअल करेंसी है। इसे एक दूसरे नामों से भी जाना जाता है, क्रिप्टो करेंसी। काफी पॉपुलर नाम है, आपने भी इसका नाम जरूर सुना होगा। करेंसी, करेंसी यानी कि मुद्रा, मुद्रा यानी कि पैसा। जिस तरह से दोस्तों इंडिया की जो करेंसी है वो रुपीज है, सेम इसी तरह यूएस की जो करेंसी है वो डॉलर है, सेम इसी तरह से दोस्तों जो Bitcoin है ये भी एक करेंसी है। बस फर्क इतना है कि आप इन डॉलर को, रुपीज को टच कर सकते हो, छू सकते हो इन्हें और इन्हें देख सकते हो। बट अगर बात करें Bitcoin की, तो Bitcoin को ना आप छू सकते हो और ना ही इसे टच कर सकते हो। इसलिए दोस्तों इसे एक डिजिटल और एक वर्चुअल करेंसी कहा गया। लेकिन Bitcoin का जो इस्तेमाल है आप बिल्कुल एक पैसों की तरह कर सकते हो, चीजों की लेन देन के लिए, चीजों को बाय एंड सेल करने के लिए, ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए, ट्रांजैक्शन करने के लिए। जिस तरह से आप पैसों का इस्तेमाल करते हो, सेम उसी तरह से दोस्तों आप Bitcoin का भी यूज कर सकते हो। हम्म, बट how, कैसे? वेल, इसे समझने के लिए आपको थोड़ा सा Bitcoin के बारे में और ज्यादा डिटेल में समझना होगा। वेल, क्रिप्टो करेंसी का जो आविष्कार है या फिर कह लो Bitcoin का जो आविष्कार है वो करीब 2008 के आसपास शुरू हो गया था और उस वक्त इसकी दोस्तों जो वैल्यू थी वो almost zero. Well guys, bitcoin एक डिसेंट्रलाइज्ड करेंसी है, जिसका मतलब यह है कि Bitcoin को ना तो कोई गवर्नमेंट कंट्रोल करता है और ना ही कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। यस, जिसका मतलब यह है कि इस पे किसी का कंट्रोल नहीं है। जिसका मतलब यह हो गया कि कोई भी अपना खुद का क्रिप्टो करेंसी डेवलप कर सकता है, जस्ट लाइक Bitcoin. इसी वजह से मार्केट में आपको Bitcoin के जैसे और भी कई सारे क्रिप्टो करेंसी देखने को मिल जाएगा, जैसे कि लाइट कॉइन हो गया, डार्क कॉइन हो गया, एथेरियम हो गया, तो और भी कई सारे आपको क्रिप्टो करेंसी मिल जाएंगे मार्केट में। अब यहाँ पर एक भरोसे वाली बात आ जाती है, एक ट्रस्ट फैक्टर आ जाता है, क्योंकि इस पैसे पे, इस करेंसी पे किसी का भी कंट्रोल नहीं है, तो ऐसे में दोस्तों जो फ्रॉड के चांसेस है वो काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। और देखा जाए तो पिछले कुछ सालों में यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी को लेके कई सारे फ्रॉड या फिर स्कैम सामने आए हैं। अब अगर आप थोड़े से भी टेकी हो, गीक हो, आप टेक्नोलॉजी को काफी लंबे समय से फॉलो कर रहे हो, तो आप सभी लोगों को डार्क वेब के बारे में जरूर पता होगा। डार्क वेब पे आपको पता होगा कि Bitcoin का काफी ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। ऑलमोस्ट जितने भी ट्रांजैक्शन डार्क वेब पे होते हैं, जो भी चीजें बाय एंड सेल होती है, वो सारे के सारे Bitcoin में किया जाता है, आपको पता ही होगा। अब यहां पर एक सवाल उठता है कि आखिर में ये Bitcoin काम कैसे करता है। चलिए मैं आपको सिंपल और आसान भाषा में समझाता हूं। नॉर्मली आपका जो ट्रांजैक्शन है वो बैंक के थ्रू होता है, यानी कि आपको एक ट्रांजैक्शन नंबर मिलता है। सो, जब भी आप कोई भी Bitcoin बाय करते हो या फिर सेल करते हो, इनकी जो ट्रांजैक्शन है दोस्तों वो बड़े बड़े डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटर नेटवर्क से होकर गुजरता है, जहां पर दोस्तों ये जो डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटर नेटवर्क है सेंडर और रिसीवर के Bitcoin एड्रेस को एक लेजर, जिसे आप एक रिकॉर्ड फाइल भी कह सकते हो, इसमें ऐड कर देता है।